नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का Satya Excellent यूट्यूब चैनल पे। अभी साथियों आप स्क्रीन पर एक नोटिफिकेशन देख रहे हैं। ये नोटिफिकेशन जारी किया गया है जो कि भारतीय नौसेना के अंतर्गत, जिसमें आपको अप्रेंटिसशिप के अंतर्गत पोस्ट देखने को मिल जाता है, जिसमें आपको दो पदों पर भर्ती देखने को मिल रही है। एक आपका Naval Ship Repair Yard के अंतर्गत और दूसरा साथियों यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है जो कि नवल एयरक्राफ्ट यार्ड के अंतर्गत, जो कि दोनों का लोकेशन अलग अलग है। यदि आप Naval Ship Repair Yard के अंतर्गत फॉर्म को अप्लाई करें तो आपको इसका लोकेशन कर्नाटका देखने को मिलता है, और यदि आप naval aircraft yard के अंतर्गत फॉर्म को अप्लाई करते हैं तो इसमें साथियों आपको गोवा का लोकेशन देखने को मिल रहा है। तो चलिए इसके बारे में आपको डिटेल में जानकारी देते हैं। आईटीआई के किन किन ट्रेडों के छात्र इस फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे और कब से कब तक ये फॉर्म अप्लाई किया जाएगा। यदि आप आईटीआई के छात्र हैं और इस तरह की कोई भी वैकेंसी आती है, आपको सबसे पहले जानकारी चाहिए तो इस वीडियो के नीचे आपको एक बटन दिख रहा होगा सब्सक्राइब वाला, उसे दबाइएगा और बगल में घंटी वाला आइकन को दबाकर और नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिएगा। तो मैं आपको साथियों यहाँ पर कुछ चीजें बता देता हूँ जो कि पहले मैं आपको कंफर्म कर दूं टोटल इसमें कितनी सीट निकाली गई है। तो यहाँ पर देखिए, यदि आप नवल शिपयार्ड रिपेयर्ड के अंतर्गत फॉर्म को अप्लाई करते हैं तो इसमें तीस सीटें खाली आपको देखने को मिल जाती है। और यदि आप नवल एयरक्राफ्ट यार्ड के अंतर्गत फॉर्म को अप्लाई करते हैं जिसका लोकेशन आपको गोवा देखने को मिलता है, तो इसमें साथियों आपको 180 टोटल देखने को मिल जाती है। तो इस तरह यहाँ पर साथियों काउंट करके बताया गया है। यदि बात करें ट्रेड की कि आईटीआई के छात्र किन किन ट्रेड के हैं तो फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे, तो यहाँ पर साथियों आप देख सकते हैं ए में आपका computer operator and programming assistant देखने को मिल जाता है, दूसरे नंबर पे इलेक्ट्रीशियन ट्रेड है, तीसरे नंबर पे इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक है, चौथे नंबर पे आपको फीटर देखने को मिल जाता है। इतना यहाँ पर ट्रेड आपको क्रम वाइज इन्होंने बता रखा है। अब यहाँ पर साथियों नीचे आ जाएंगे तो यहाँ पर आपको information and communication technology maintenance का भी पोस्ट देखने को मिल जाता है, जिसको आईसीटीएम शॉर्टकट में बोला जाता है। बहुत सारे छात्र यहाँ पर इनको जानकारी नहीं होगा तो इसका फुल नेम भी आप ध्यान रखिएगा। अब नीचे आ जाइए, जैसे आप नीचे आ जाते हैं तो और भी आपको ट्रेड देखने को मिल जाते हैं, जैसे कि इंस्ट्रूमेंट मैकेनिक हो गया, मशीनिस्ट हो गया, इसके बाद यहाँ पर माइन इंजीनियरिंग फिटर हो गया, इसके बाद यहाँ पर मैकेनिक डीजल हो गया, मैकेनिक आपका हो गया, इसके बाद बहुत सारे यहाँ पर पीएलसी हो गया, इसके बाद मैकेनिक इंडस्ट्रियल इलेक्ट्रॉनिक हो गया, और भी आपको ट्रेड देखने को मिल जाएंगे। यहाँ पर आप नीचे आ जाइए तो यहाँ पर मैकेनिक, यहाँ पर आपको मशीन टूल मेंटेनेंस देखने को मिल जाता है, मशीन में यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है, मैकेनिक मोटर व्हीकल है, mechanic refrigeration and air conditioning भी देखने को मिल जाता है, ऑपरेटर एडवांस मैकेनिक टूल भी है। और इसके बाद साथियों आप नीचे आ जाते हैं तो पेंटर जनरल और pipe fitter, sheet metal worker, इसके बाद शिपराइट स्टील और यहाँ पर शिपराइट वुड भी देखने को मिल जाता है, टेलर जनरल और यहाँ पर देखेंगे तो वेल्डर गैस एंड इलेक्ट्रिक का भी सीट खाली है, जिसमें वेल्डर ट्रेड के छात्र अप्लाई कर पाएंगे। इसके बाद यहाँ पर टीआईजी और एमआईजी तो यहाँ पर आपको वेल्डर के अंतर्गत देखने को मिल जाती है सीट, इतना ट्रेड है। और इसमें एक पोस्ट है जिसमें आपको क्रेन ऑपरेटर देखने को मिल जाता है, इसमें दसवीं पास वाले अप्लाई कर पाएंगे। और मैं आपको बता दूं ये फ्रेशर है, इसमें किसी भी तरह का आपको ट्रेनिंग की जरूरत नहीं है, इसमें आप इस तरह अप्लाई कर पाएंगे, केवल आपके पास क्वालिफिकेशन दसवीं का होना चाहिए। इसके बाद यहाँ पर आपको राइगर और फॉर्गर एंड हीट ट्रीटर का भी पोस्ट देखने को मिल जाता है, जिसमें दसवीं पास वाले अप्लाई कर पाएंगे। तो कोई भी आपको जरूरत नहीं है, कुछ पोस्टों पर यहाँ पर टेक्निकल क्वालिफिकेशन नहीं मांगा गया है, लेकिन कुछ पोस्टों पर यहाँ पर टेक्निकल क्वालिफिकेशन मांगा गया है। तो आप फॉर्म भरते समय ध्यान रखिएगा, यदि ट्रेड की बात किया जाए तो ट्रेड पर यहाँ पर आईटीआई छात्र अप्लाई कर पाएंगे, लेकिन क्रेन ऑपरेटर है और यहाँ पर एक और यहाँ पर ट्रेडर राइगर है और यहाँ पर फॉर्गर एंड हीट ट्रीटर है, जिसपे दसवीं पास भी अप्लाई कर पाएंगे। तो कुछ सीट यहाँ पर दसवीं पास को भी देखने को मिल जाता है। अब यदि क्वालिफिकेशन की बात करें साथियों तो नीचे चले आइए, जैसे आप स्क्रॉल करते हुए नीचे आ जाते हैं, यहाँ पर आपको क्वालिफिकेशन के बारे में भी जानकारी देखने को मिल जाती है। तो यहाँ पर आप क्वालिफिकेशन देख सकते हैं लिखा गया, और इसमें नीचे देखिए यहाँ पर सबसे पहले दसवीं पास कहा जा रहा है, जिसमें मिनिमम परसेंटेज आपका पचास परसेंट होना चाहिए। और इसमें साथियों किस बोर्ड से होना चाहिए इसके बारे में यहाँ पर आपको जानकारी देखने को मिल जाती है। और टेक्निकल क्वालिफिकेशन में आप देखेंगे तो आईटीआई मांगा गया है और यहाँ पर आईटीआई का कोर्स आपका एनसीबीटी या एससीवीटी से होना चाहिए, जिसमें पचपन परसेंट आपका होना चाहिए। ध्यान रखिएगा इसमें कितना परसेंटेज होना चाहिए साथियों, पचपन पर सॉरी पैंसठ परसेंट होना चाहिए आईटीआई में, चाहे आपने आईटीआई का कोर्स एनसीबीटी से कर रखा है या एससीवीटी से है। बाकी दो यहाँ पर तीन आपको जो सीट देखने को मिल जाती है जिसमें दसवीं पास वाले अप्लाई कर पाएंगे, तो वो चीज़ यहाँ पर ध्यान रखिएगा। दसवीं में कोई भी यहाँ पर परसेंटेज की बात नहीं की गई, लेकिन ग्रेड पॉइंट की बात की गई है, ए ग्रेड आपका होना चाहिए। एज की बात करें साथियों कितने उम्र के लोग इस फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे, तो यहाँ पर आप पढ़ सकते हैं एज के आगे लिखा गया है कैंडिडेट और should have complete चौदह ईयर एंड बिलो यहाँ पर इक्कीस, मतलब कि कम से कम आपकी जो उम्र होनी चाहिए वो चौदह साल होनी चाहिए और ज़्यादा से ज़्यादा इक्कीस साल होनी चाहिए, जिसमें यदि आप एस सी के अंतर्गत आते हैं तो पाँच साल की छूट है और यदि आप ओबीसी के अंतर्गत आते हैं तो आपको तीन साल की छूट उम्र में देखने को मिल जाती है। ये यहाँ पर बात करें फिजिकल के बारे में साथियों, तो यहाँ पर हाइट यहाँ पर एक पचास मांगा गया है और कम से कम आपका वेट जो होना चाहिए वो आपका हाइट के अनुसार पैंतालीस के जी होना चाहिए, इससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए। बाकी यहाँ पर चेस्ट की बात करें साथियों तो ये आपका पाँच सेंटीमीटर फुलाकर होना चाहिए, बाकी कितना भी है चलेगा कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन पाँच सेंटीमीटर आपका फुलाकर होना चाहिए। बाकी साथियों आप यहाँ पर नीचे आ जाइए, जैसे आप नीचे आ जाते हैं तो यहाँ पर जो भी यहाँ पर रिजर्वेशन दिया जाता है एस सी के लिए, सब कुछ यहाँ पर आपको जानकारी देखने को मिल जाती है। अब स्टिपेंड की बात करें कितना आपको इसमें ट्रेनिंग के दौरान पेमेंट दिया जाएगा, तो आपको यहाँ पर सारी जानकारी देखने को मिल जाती है क्रम वाइज। यदि आपने आईटीआई का कर रखा है और आईटीआई का कोर्स आपका दो साल का है तो आपको इसमें बारह मंथ ट्रेनिंग दिया जाएगा और पर मंथ यहाँ पर आठ हज़ार पचास रुपये दिया जाएगा। वहीं यहाँ पर एक साल का जो छात्र आईटीआई का कोर्स किया है उनको यहाँ पर सतहत्तर सौ दिया जाएगा। बाकी इसमें जो कुछ पोस्ट आपको देखने को मिल जाती है क्रेन ऑपरेटर का, तो इसमें दसवीं पास अप्लाई कर पाएंगे, तो उनके लिए यहाँ पर पाँच पाँच हज़ार रखा गया है। बाकी राइगर के पोस्ट पर अप्लाई करते हैं तो इसमें आपको जो कि तीन मंथ का कोर्स करते हैं साथियों तो आपको पच्चीस सौ भी दिया जाएगा। यदि यहाँ पर बारह मंथ का करते हैं तो पाँच हज़ार दिया जाएगा। बाकी तेरह और चौदह मंथ का रखा गया तो इसमें आपको पचपन सौ तक देने की बात कही गई है। अब साथियों नीचे आ जाइए। अब यहाँ पर बात कर लेते हैं कैसे फॉर्म को अप्लाई करना है। यदि मैं आपसे मैं कहूँ कि फॉर्म को आप मोबाइल से अप्लाई करना चाहते हैं तो आप कमेंट में जरूर बताइएगा, क्योंकि इसका फॉर्म भरना काफ़ी आसान है, लेकिन बहुत सारे छात्रों को जानकारी नहीं है कि कैसे फॉर्म को अप्लाई किया जाता है। तो मैं आपको एक मोबाइल के द्वारा बताऊंगा कि कैसे आप मोबाइल के द्वारा फॉर्म को अप्लाई करेंगे। तो आप कहेंगे तो इस पर नेक्स्ट वीडियो लेकर आऊँगा, जिसकी मोबाइल के द्वारा भी आप देखकर फॉर्म अप्लाई कर पाएंगे। बाकी फॉर्म अप्लाई करते समय रजिस्ट्रेशन की जरूरत होती है, जो कि यहाँ पर स्टेप बाय स्टेप यहाँ पर बता भी रखा है इन्होंने कि पहले स्टेप में आपको APPRENTICESHIP PORTAL पे रजिस्ट्रेशन करना है। दूसरे स्टेप में आपको करना क्या है, यहाँ पर साथियों आपको अप्रेंटिसशिप जो अपॉर्चुनिटी है वहाँ पे जाना है और यहाँ पर इंटर करना है सर्च वाले ऑप्शन में शिप रिपेयर यार्ड, जो कि यहाँ पर आप इतना सर्च करेंगे उसके बाद आपके सामने शो करेगा, वहां से आपको फॉर्म को अप्लाई करना है। यदि आप कहेंगे तो इस पर मैं एक डिटेल में वीडियो बना दूंगा। बाकी आप चाहते हैं स्पीड पोस्ट के माध्यम से इस फॉर्म को अप्लाई करना, तो उसके लिए भी यहाँ पर जानकारी दे रखी है, जो कि यहाँ पर तीस दिनों के अंदर यहाँ पर पहुंचना चाहिए, जो कि यहाँ से आप देख लीजिएगा। ऑफलाइन यदि आप अप्लाई करना चाहते हैं तो डाक के माध्यम से आपके लिए सुविधा है। यहाँ पर आप देखिए, यहाँ पर जो लोकेशन आपको देखने को मिल जाता है, यहाँ से शुरू होता है और यहाँ तक इसी लोकेशन पे आपको भेजना है, इस बात को भी ध्यान रखिएगा। बाकी यहाँ पर बात करें फॉर्म भरते समय किन किन डॉक्यूमेंट की जरूरत पड़ेगी, तो क्वालिफिकेशन के अनुसार अपना क्वालिफिकेशन का मार्कशीट और सर्टिफिकेट आप अटैच करेंगे, जिसमें दसवीं का रहेगा और बारहवीं का भी रहेगा साथियों। साथ ही साथ इसमें आपको जाति प्रमाण पत्र भी यहाँ पर अटैच करना पड़ेगा। बहुत सारे छात्र यहाँ पर एक्स सर्विसमैन के अंतर्गत आते हैं, वो लोग भी अप्लाई करें तो उनके लिए यहाँ पर सर्टिफिकेट की जरूरत पड़ेगी। बाकी यहाँ पर आधार कार्ड हो गया, ये सभी चीजें यहाँ पर जरूरी होती है, जो कि हर एक फॉर्म में जरूरी होती है, तो वो सभी चीजें यहाँ पर लगेगी, ये चीज ध्यान रखिएगा। बाकी साथियों आप यहाँ पर देख सकते हैं जो छात्र ऑफलाइन अप्लाई करना चाहते हैं उनके लिए यहाँ पर जानकारी इन्होंने दे रखी है कि ऑफलाइन कहाँ से आप फॉर्म डाउनलोड करेंगे और कैसे आप अप्लाई कर पाएंगे। उम्मीद है साथियों आपको जानकारी पसंद आई होगी, तो वीडियो पर एक लाइक कीजिएगा और चैनल पे नए होंगे तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा।